नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये शीतलहर की जो ठंडी ठंडी हवाएं हैं, आप लोग खूब आनंद ले रहे होंगे ठंडी का। तो दोस्तों, आप सभी का मैं पवन सर तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आप सभी लोगों को ये बता दें कि जो बोर्ड एग्ज़ाम डेट निकल के आ गई है, मैं चाहता हूं आप सभी लोग अपने उस एग्ज़ाम डेट को अच्छे से खूब बढ़िया से तैयारी करिए, बेहिचक निडर होकर के तैयारी करिए, ठीक है। बिल्कुल डरना नहीं है। जानते हैं कि यदि कोई भी चीज़ हो, अगर उसे हम अच्छे से समझदारी के साथ अगर सोचें तो कोई भी चीज़ बड़ा नहीं होता है, आसानी से उसको हम पा सकते हैं। तो दोस्तों, आप सब देख रहे हैं खेतों की जो हरियाली है बड़ा ही आनंदित होती है। और इस समय तो हमारे खेतों में अगर बात करें, पूरी धरती ये हमने बताया कि इसके पहले ही ये पीली हो गई है, ठीक है, फूलों से सज जाती है, क्योंकि ऐसा हमारा देश ही खूबसूरत है और उसी खूबसूरत देश में से हम आप लोग रहते हैं। तो मैं चाहता हूं दोस्तों, आप लोग अपनी पढ़ाई को खूब शानदार करिए और जितना ज़्यादा ज़्यादा हो सके उतना मेहनत करिए, ठीक है। दोस्तों, एक चीज़ और हम आपको बता दें कि जो प्री बोर्ड एग्ज़ाम होने जा रहा है 16 फरवरी से 20 फरवरी, सॉरी 16 जनवरी से 20 जनवरी के बीच में आप सभी लोग प्री बोर्ड का एग्ज़ाम देना। ये होम एग्ज़ाम होगा, आपके विद्यालय में होगा और इसमें आप अपने आप को भी तौलना और अच्छी तैयारी करके जाना, क्योंकि यदि ये एग्ज़ाम आप लोग क्वालिफाई कर जाते हैं तो यकीनन आप लोग का जो हौसला है वो हमेशा ऊपर रहेगा और ये आपको लगेगा कि यार दोस्तों, मैं अपनी तैयारी स्वयं से कितना करके अपना बोर्ड एग्ज़ाम अच्छे से कर सकता हूँ। इसी उम्मीद से मैं चाहता हूँ कि आप अपनी तैयारी को बढ़िया से करिए, ठीक है। जो प्री बोर्ड एग्ज़ाम है आप लोग इतना मेहनत कर दीजिए, आने वाले समय में जो भी क्वेश्चन हो बढ़िया से आप लोग उसको कर सकते हैं। दोस्तों, मैं चाहता हूं कि आप अपने एग्ज़ाम को ऐसा करिए कि आने वाले समय में आप लोग का ये एग्ज़ाम बहुत ही शानदार हो, ठीक है। और बिल्कुल डरना नहीं है किसी भी चीज़ से, ठीक है, क्योंकि जो डरते हों वो कभी कुछ कर नहीं सकते हैं। मैंने तो हमेशा दो लाइनें बोल बोला करता हूँ, जो रखते हैं जो हौसला आसमान छूने का, कहा जाता है कि परिंदों को नहीं दी जाती है तालीम रखने, परिंदों को नहीं दी जाती है तालीम रखने की, उड़ उड़ने की, रखते हैं जो हौसला आसमान छूने का, उन्हें परवाह नहीं होती है गिर जाने की। दोस्तों, आप सभी लोग अच्छे से मेहनत करिए, बिल्कुल आप लोग ये लगेगा कि यार हमने अच्छे से मेहनत कर लिया, ठीक है। तो बस दोस्तों, बस इतना ही आज है, फिर मिलेंगे अगली क्लास में। आप सब लोग अपनी तैयारी को खूब बढ़िया से करिए और नए वर्ष से की ढेरों सारी सभी छात्रों को बहुत बधाई। मैं चाहता हूँ आप सब लोग अपनी तैयारी खूब अच्छे से करिए। चलिए, बहुत बहुत दिल से थैंक्स।